हेलो Hindi Medium Academy में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अरुण कुमार यादव। तो आज इस वीडियो में हम जो आपका चैप्टर नंबर सिक्स है विज्ञान का, यानी कि ऊतक, इसके NCERT की एक्सरसाइज के क्वेश्चन देखने वाले हैं। यानी कि जो अभ्यास के प्रश्न उत्तर होते हैं, ठीक है ना, सबसे एंड में चैप्टर के, उन सभी का हम सॉल्यूशन देखेंगे जितने भी क्वेश्चन यहाँ पे हैं, ठीक है। और ये जो चैप्टर के बीच में क्वेश्चंस होते हैं वो मैंने आपको पिछली वीडियो में पढ़ा दिए थे, तो अगर आपने वो नहीं देखा तो पहले आप उनको देख लेना। फिलहाल अभी हम अभ्यास के प्रश्न उत्तरों की बात कर रहे हैं। तो जो पहला प्रश्न है आपके अभ्यास में इस चैप्टर का, उसमें पूछा गया है ऊतक को परिभाषित करो। मतलब ऊतक क्या होता है ये बता दो, ऊतक की परिभाषा बता दो। तो देखो ऊतक क्या होता है मैंने आपको ये बताया भी था, पिछली वीडियो में भी बताया था कि ऊतक कोशिकाओं का एक ऐसा समूह होता है जो एक जैसा कार्य करने के लिए बनाया गया है, ठीक है ना, जिसका कुछ एक फंक्शन होता है, स्पेसिफिक काम होता है, ठीक। तो आपको याद रखना है ऊतक किसी जीव के शरीर में कोशिकाओं का एक समूह होता है जो कोशिकाएं एक दूसरे से जुड़ी रहती हैं और एक विशेष कार्य करती हैं। यानी कि कोशिकाओं ने एक ग्रुप बना लिया है, उस ग्रुप को क्या बोल रहे हैं, ऊतक, जो कि कुछ एक स्पेशल काम करने के लिए बनाया गया है। आगे बात समझ में, तो ऊतक क्या होता है समझ में आ गया, ठीक। याद रखना बहुत सिंपल सी डेफिनेशन है इसकी कि कोशिकाओं का समूह है, ऐसा समूह जिसमें कोशिकाएं एक साथ जुड़ी हुई हैं और एक विशेष कार्य कर रही हैं, ठीक। अगला जो क्वेश्चन है वो ये है कि आपसे पूछा गया है कितने प्रकार के तत्व मिलकर जाइलम ऊतक का निर्माण करते हैं, ठीक है। तो जाइलम फ्लोएम के बारे में मैंने आपको पढ़ाया था अच्छे से, पिछली वीडियो में बताया था, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि जो जाइलम होता है, पहली बात तो ये पौधों में पाया जाने वाला एक ऊतक है जो कि जटिल ऊतक का एक प्रकार है, ठीक है ना। तो आपको याद रखना है जाइलम पौधों में पाए जाने वाले जटिल ऊतकों का एक प्रकार होता है, ठीक है। जटिल ऊतक के बारे में पढ़ा था, जाइलम और फ्लोएम, तो हमें सिर्फ जाइलम के बारे में इस क्वेश्चन में बताना है, ठीक। जाइलम काम क्या करता है उसका फंक्शन भी आपको पता होना चाहिए। जाइलम जो होता है ये पानी और खनिजों को जड़ों से पौधों के अन्य हिस्सों तक पहुंचाने का काम करता है। यानी कि पौधों का वो ऊतक जिसकी वजह से पानी एक जगह से दूसरी जगह पहुंच पाता है उसको हम बोलते हैं जाइलम। इसको याद रखने का तरीका भी मैंने आपको बताया था, जा से जाइलम जा से जल, ठीक है, जा से जल जा से जाइलम, यानी जाइलम जो है वो जल यानी कि पानी को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करता है। आगे बात समझ में। अच्छा, जो जाइलम होता है इसमें कितने प्रकार के तत्व होते हैं, कहने का मतलब है कितने अलग अलग तरह की चीज़ों से मिलकर बना है ये बता दो। तो आपको याद रखना है कि जो जाइलम है इसमें चार प्रकार की कोशिकाएं होती हैं। पहली है ट्रैकीड जिसे हम वाहिनिका भी बोलते हैं, दूसरी है वाहिका, ठीक है, तीसरी है जाइलम पैरेन्काइमा और अगली है जाइलम फाइबर। ये चार तरह की चीज़ें मिलके जाइलम को बनाती हैं। कौन कौन सी चार हैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, याद रखना। पहला है ट्रैकीड जिसे हम वाहिनिका भी बोलते हैं, दूसरा है वाहिका, तीसरा है जाइलम पैरेन्काइमा और अगला है जाइलम फाइबर। तो ये चार, ठीक है ना, अलग अलग एलिमेंट मिलके, ठीक है ना, जाइलम ऊतक को बनाते हैं। क्या क्या काम होता है इनके बारे में थोड़ा सा और जान लेते हैं, ठीक है। जो ट्रैकीड होती है या वाहिनिका होती है ये लंबी पतली कोशिकाएं हैं जो पानी का परिवहन करती हैं, ठीक है। और जो वाहिका है ये चौड़ी और छोटी कोशिकाएं होती हैं जो पानी और खनिज लवण के परिवहन में मदद करती हैं, तेजी से परिवहन में, ठीक है। जाइलम पैरेन्काइमा क्या होता है? जो जाइलम पैरेन्काइमा ये भोजन का भंडारण करता है, मतलब भोजन को स्टोर करके रखता है, ठीक है। जाइलम फाइबर क्या होता है? ये मुख्यतः सहारा देने का काम करते हैं, ठीक है। तो ये चार चीजें हैं जिनसे मिलके जाइलम बनता है। आपको ये चार, ठीक है ना, अलग अलग हिस्से इसके याद रखने चाहिए, ठीक है। ये पहला, ये दूसरा, ये तीसरा और ये चौथा, ये चारों हिस्से आप अच्छे से याद रखना। क्लियर हो गई बात। प्रश्न संख्या तीन जो है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना और इसको अच्छे से तैयार कर लेना, ठीक है ना। ये जो क्वेश्चन है इसको अच्छे से तैयार कर लेना। क्वेश्चन क्या है कि पौधों में सरल ऊतक जटिल ऊतक से किस प्रकार भिन्न होते हैं, यानी कि किस तरह से अलग होते हैं, ठीक है। तो जैसे नाम से ही पता लग रहा है, देखो सरल ऊतक मतलब ये सिंपल बना होता है, मतलब इसका स्ट्रक्चर बड़ा सिंपल होता है, ये एक ही तरह की कोशिका से मिलके बना होता है, ठीक है। मतलब क्या कि सरल ऊतक में हम पहला पॉइंट तो लिखेंगे कि सरल ऊतक एक ही तरह की कोशिकाओं से मिलकर बना होता है, ठीक है। जो जटिल ऊतक है इसमें अलग अलग कोशिकाएं होती हैं, ठीक है, तो इसका स्ट्रक्चर थोड़ा जटिल हो जाता है। ऐसे थोड़ा, ठीक है, कहानी बना के अपने दिमाग में याद रख सकते हो कि जो जटिल ऊतक है वो कई तरह की कोशिकाओं से मिलकर बना होता है। तो इन दोनों में जो पहला डिफरेंस था वो समझ में आ गया होगा। दूसरा डिफरेंस क्या है इन दोनों में, ठीक है, दूसरा डिफरेंस क्या है कि सरल ऊतकों की कोशिकाओं की संरचना जो होती है वो लगभग एक समान होती है, क्योंकि एक ही तरह की कोशिकाओं से मिलकर बना है तो उनकी संरचना सबकी एक समान होगी। जबकि जटिल ऊतक की कोशिकाओं की संरचना अलग-अलग होती है। जाहिर सी बात है भाई साहब, ये पॉइंट आपको याद रखने में दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि यार जब अलग-अलग कोशिकाएं हैं तो जाहिर सी बात है उनमें अंतर तो होगा ही, तो इसीलिए जो इसकी कोशिकाएं होती हैं वो अलग-अलग तरह की संरचना रखती हैं, ठीक। तीसरा जो पॉइंट है, थर्ड पॉइंट, इसमें क्या लिखा है मैंने कि सरल ऊतक पौधे की वृद्धि, विकास और कार्य प्रणाली में मदद करता है। मतलब कि जो पौधे में वृद्धि होती है, पौधे का लंबा होना, पौधे का मोटा होना, नई कलियों का आना, जो मतलब वृद्धि वाला हिस्सा है, ठीक है ना, वो सरल ऊतक के कारण बनता है, ठीक है। जबकि जो जटिल ऊतक होता है, ठीक है ना, वो मेनली परिवहन का काम करता है। देखो जटिल ऊतक में जाइलम और फ्लोएम आते हैं। जाइलम जो है वो जा से जाइलम, जा से जल, यानी कि पानी को ट्रांसपोर्ट करता है। फ्लोएम फासे फ्लोएम फासे फूड, यानी जो फ्लोएम होता है फूड यानी भोजन को ट्रांसपोर्ट करता है। ऐसे आप याद रख सकते हो, ठीक है। तो जो जटिल ऊतक होते हैं यानी कि जाइलम और फ्लोएम दोनों को मिला के जटिल बोला जा रहा है, वो पौधे में पानी, खनिज और कार्बनिक पदार्थों का यानी भोजन वगैरह का परिवहन करते हैं, ठीक।
इसके बाद जो चौथा हिस्सा है, इसमें क्या है कि जो सरल ऊतक होते हैं, इनकी कोशिकाओं की जो भित्ति होती है वो पतली होती है, जबकि जो जटिल ऊतक होते हैं, ठीक है ना, जटिल ऊतक के कोशिकाओं की जो भित्ति होती है यानी जो दीवार होती है बाहरी, ठीक है, वो मोटी होती है। ठीक, अगला क्या है कि सरल ऊतक के उदाहरण लिख दो आप, एक अंतर और हो जाएगा। पैरेन्काइमा, कॉलनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा, ये सरल ऊतक के उदाहरण हैं। ठीक है, जबकि जो जाइलम हो गए और फ्लोएम हो गया, ये जटिल ऊतक के उदाहरण हैं। तो ये सारे डिफरेंस बहुत सिंपल सिंपल वाले डिफरेंस लिखे हैं मैंने, ताकि आपको ये सारी चीज़ें याद रखने में या समझने में कोई दिक्कत ही ना हो। ठीक है, तो ये पॉइंट्स, ठीक है ना, आप अच्छे से नोट कर लेना अपनी कॉपी में, स्क्रीनशॉट वगैरह ले लेना। मैं इसको क्लियर कर देता हूँ ताकि स्क्रीनशॉट आप अच्छे से ले पाओ। ठीक है, क्लियर हो गया इतना, सामने से मैं हट भी जाता हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले लेना यहाँ पे। चलो अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन मतलब क्वेश्चन नंबर फोर क्या पूछा गया है, कोशिका भित्ति के आधार पर पैरेन्काइमा, कॉलनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा के बीच में भेद स्पष्ट करो। मतलब अंतर तो बताना है, लेकिन इनकी कोशिका भित्ति के आधार पर अंतर बताना है। मेन पॉइंट इनकी कोशिका भित्ति के अराउंड घूमना चाहिए जब भी आप अंतर बताओगे, ये पूछा गया है। तो यहाँ पे मैंने बहुत कुछ लिख दिया, आप इसमें से थोड़ा कम भी लिख सकते हो, मेनली वो पॉइंट आप रख लेना जो कोशिका भित्ति के आसपास घूम रहा है। तो याद रखना कि जो पैरेन्काइमा है यह सबसे सामान्य प्रकार का स्थायी ऊतक है। ठीक, इसमें पतली और लचीली कोशिका दीवारें, दीवारें मतलब कोशिका भित्ति, ठीक है, आप अगर देखोगे तो भीत को दीवार बोला जाता है गांव वगैरह में अगर आप रहे हो, ठीक है, तो भित्ति वहीं से बना है दीवार, ठीक है, भीत को दीवार बोला जाता है। तो कोशिका दीवारें बोलो या कोशिका भित्ति बोलो, एक ही बात है, याद रखना। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है कि इसमें पतली और लचीली कोशिका दीवारें होती हैं। यह जीवित कोशिकाओं से बना होता है, याद रखना, इसकी कोशिकाएं मृत नहीं होती हैं, जीवित होती हैं। यह पौधे में भोजन, पानी और वायु का भंडारण करता है। पैरेन्काइमा कोशिका की भित्ति पैक्टिन और सेल्यूलोज से बनी होती है, है ना, लगभग लगभग ये ज़्यादातर जीवित कोशिकाएं ही होती हैं। ठीक है, अधिक मात्रा में इसमें जीवित कोशिकाएं होती हैं, याद रखना। ठीक है, कॉलनकाइमा क्या होता है, इसकी कोशिकाएं लंबी होती हैं और अनियमित और मोटी होती हैं। तो जाहिर सी बात है कोशिका भित्ति भी मोटी होगी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हमें कोशिका भित्ति के आधार पर बनाना है। ठीक, तो यह है जीवित कोशिकाओं से बना होता है। कॉलनकाइमा कोशिकाओं की जो कोशिका भित्ति होती है ये भी पैक्टिन और सेल्यूलोज से बनी होती है। समझ में आ गया? ये क्या काम करता है, ये जो युवा तने हैं, नया तना जो निकल रहा है, नई पत्तियां निकल रही हैं, फूल निकल रहे हैं, इनको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। ठीक है, यांत्रिक समर्थन देता है ताकि वो टूटे ना आसानी से। ठीक है, स्क्लेरेन्काइमा क्या होता है, इसमें क्या है, इसमें कोशिकाएं कठोर और मोटी भित्ति वाली होती हैं, दीवारों वाली होती हैं। हमें भित्ति के आसपास ही अंतर बताना, याद रखना। और इनकी कोशिका दीवारें जो होती हैं वो लिग्निन से बनी होती हैं, लिग्निन से बनी होती हैं और सख्त होती हैं। ठीक है, इनका ये ज़्यादातर कोशिकाएं मर चुकी होनी, मृत कोशिकाओं से बना होता है। इनका मुख्य काम फिर से स्ट्रक्चर को मजबूती प्रदान करना है, यांत्रिक शक्ति देना है। बहुत बार पूछा जाता है नारियल का रेशा किस ऊतक से बना होता है, याद रखना, स्क्लेरेन्काइमा से, ठीक है। इस पे ये क्वेश्चन नारियल के रेशे वाला, ठीक है, बहुत ज़्यादा बार पूछा गया है, ठीक, एमसीक्यू में देखने को मिल सकता है, ठीक। एक बार इसको भी, ठीक है, क्लियर कर देता हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन, ठीक है, देखो अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है रंध्र के क्या कार्य हैं। रंध्र मतलब स्टोमेटा, जो पत्तियां वगैरह होती हैं उनकी सतह पे, ठीक है ना, छोटे छोटे छेद पाए जाते हैं, ठीक है। जैसे आप नाक से सांस लेते हो, पौधा उन छेदों से सांस लेता है, आप ऐसा समझ सकते हो। और भी और काम होते हैं, ठीक है, आप ऐसा समझ सकते हो, ठीक। तो यहाँ पे उन सभी कार्यों के बारे में पढ़ रहे हैं जो मेन मेन है, हालांकि इसके अलावा भी इनके कार्य हैं, बट जो मेन मेन है वो मैंने यहाँ पे लिखे हैं। तो ये रंध्र होते हैं, इनका क्या कार्य होते हैं इसके बारे में बात करते हैं, लेकिन उससे पहले, ठीक है, ये पढ़ देता हूँ जो मैंने यहाँ पे लाइन लिखी है। ये भी क्या लिखा है देखो कि रंध्र पौधों के पत्तों, मेन ये पत्तों पे ही पाए जाते हैं ज़्यादातर, तनों और कुछ अन्य अंगों में भी पाए जाने वाले छिद्र होते हैं। और जो इन छिद्र हैं या रंध्र हैं, ठीक है, इनके कार्य देखो ये लिखे हुए हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे पहला कार्य क्या है, गैसों का आदान प्रदान, है ना। जैसे आप नाक से सांस लेते हो छोड़ते हो, वैसे ही आप यूँ समझ सकते हो कि पौधे में जो गैसियस एक्सचेंज होता है, गैसों का आदान प्रदान होता है, वो इन रंध्रों द्वारा होता है। इन्हीं रंध्रों को हम स्टोमेटा भी बोलते हैं, ठीक है। तो पहला हो गया गैसों का आदान प्रदान, ठीक है। दूसरा क्या है, दूसरा है वाष्पोत्सर्जन। वाष्पोत्सर्जन का मतलब क्या होता है कि जो पानी, ठीक है ना, पौधे के अंदर है वो वाष्प के रूप में इन्हीं छेदों से निकलता है, ठीक है। तो रंध्रों के जरिए ही पौधों में मौजूद पानी वाष्प के रूप में बाहर निकलता है, यही प्रक्रिया वाष्पोत्सर्जन कहलाती है, ठीक है। इंग्लिश में इसको ट्रांसपिरेशन बोला जाता है, ठीक है। तीसरा क्या है, पानी की नमी का संतुलन। जाहिर सी बात है जो पौधे में नमी रहेगी, ठीक है, तो उसका संतुलन जो होता है इन्हीं छिद्रों के द्वारा कंट्रोल किया जाता है। जब पौधे को लगता है पानी बहुत ज़्यादा हो गया है, ज़रूरत से ज़्यादा हो गया है, उतनी ज़रूरत नहीं है, ये रंध्र खुल जाते हैं, पानी थोड़ा बाहर आ जाता है। जब पौधे को लगता है कि मौसम अभी सूखा सूखा चल रहा है, पानी आसानी से नहीं मिल पा रहा है, ये छेद ज़्यादातर बंद रहते हैं, तो पानी अंदर ज़्यादा देर तक बचा रहता है, ठीक है। तो पानी की नमी का जो संतुलन है वो इन्हीं रंध्रों के द्वारा होता है, डिपेंड करता है बाहर स्थितियाँ कैसी हैं, पानी ज़्यादा है या कम है, उसके हिसाब से मेंटेन करते हैं, ठीक है। तो ये रंध्रों का कार्य हो गया, समझ में आ गया इतना। फिर से, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है, क्लियर कर दे रहा हूँ मैं। अगला क्या है कि तीनों प्रकार के पेशीय रेशों के चित्र बनाकर अंतर स्पष्ट करो, ठीक है। जो हमारे पेशीय, ठीक है ना, ऊतक होते हैं, पेशीय मसल्स, जो हमारे जो मस्कुलर चीज़ें हैं, ठीक है, मसल्स जो होते हैं हमारे, वो मेनली तीन तरह की, ठीक है ना, वहाँ पे पेशियाँ पाई जाती हैं। पहले मैं नाम बता दूं आपको, ठीक है, इनके नाम देखो क्या क्या है। पहला है रेखित पेशी। रेखित पेशी को हम कंकाली पेशी भी बोलते हैं, याद रखना, ठीक है। यहाँ बीच में ना ऐसे कर लो, यहाँ बीच में ऐसे खींच लो लाइन, ठीक है। इसको रेखित पेशी को ही कंकाली पेशी भी बोला जाता है, ठीक है ना, कहीं एक ही नाम मत समझना, मतलब बोला एक ही चीज़ को जा रहा है, लेकिन कंकाली पेशी और रेखित पेशी एक ही चीज़ होती है, ठीक है।
तो ये हो गई पहली। दूसरी कौन सी है? दूसरी है आरेखित पेशी, यानी कि इसको हम चिकनी पेशी भी बोलते हैं, याद रखना। तीसरी पेशी कौन सी है? हृदय पेशी, जो हमारे दिल में पाई जाती है, ठीक है, जिससे हमारा दिल बना हुआ है, ठीक। तो यहाँ पे एक एक करके इनके बारे में पढ़ते हैं। जो कंकाल पेशी होती है या जिसे हम रेखित पेशी भी बोलते हैं, ये हमारे शरीर में कहाँ पे पाई जाती है? यह मांसपेशी हड्डियों से जुड़ी होती है और स्वैच्छिक गति यानी कि हमारे नियंत्रण में जो भी है, ठीक है ना, उसके लिए जिम्मेदार होती है, ठीक है। ये हमारी हड्डियां जहाँ पे ज्वाइंट, मतलब हड्डियां के साथ जुड़ी होती है ये पेशी, ठीक है, और इसको हम, ठीक है ना, अपनी इच्छा से कंट्रोल कर सकते हैं। इसकी कोशिकाएं लंबी होती हैं, रेखांकित होती हैं और बहुकोशिकीय होती हैं, क्योंकि इसमें रेखा रेखा जैसा कुछ स्ट्रक्चर बना होता है, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं? रेखित पेशी। चित्र आपकी किताब में दिया गया, हो सकता है यहाँ पे धुंधला नजर आ रहा हो, तो वहां से देख के एक बार प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है ना। इसमें बहुकेंद्रक होते हैं, ठीक है, केंद्रक, धारियाँ, ये सब आप लिख देना, ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें, ठीक है। एक दो बार प्रैक्टिस करोगे आपको ये समझ में आ जाएगी, ठीक। अगला क्या है? चिकनी या आरेखित पेशी। यह मांसपेशी आंतरिक अंगों की दीवारों में पाई जाती है और अनैच्छिक गति जो हमारे नियंत्रण में नहीं होती के लिए जिम्मेदार होती है, ठीक है। जो हमारे आंतरिक अंगों का स्तर है, ठीक है ना, आहार नली वगैरह का, ठीक है, उनको, ठीक है ना, उनकी जो कवरिंग है वहाँ, ठीक है ना, वहाँ पाई जाती है चिकनी आरेखित पे, आरेखित पेशी। समझ में आ गया? तो ये कुछ इस तरह की दिखती है। यहाँ पर जो स्ट्रक्चर आपको नजर आ रहा है, देखो ये केंद्रक है, ठीक है, क्लियर हो गई बात। अगला क्या है? हृदय पेशी। हृदय पेशी मतलब जिससे मिलके हमारा दिल बना है, ठीक है। तो हृदय पेशी जाहिर सी बात है, यह मांसपेशी हृदय में पाई जाती है, ठीक है, और हृदय की धड़कन को नियंत्रित करती है। यह भी अनैच्छिक है, मतलब अपने कंट्रोल में नहीं है, आप कंट्रोल नहीं कर सकते इसको कि आप चाहोगे तो धड़के दिल, आप चाहो तो नहीं धड़के, ऐसा नहीं होगा वो, ठीक है ना, आपकी सोच के बाहर है, ठीक। यह अनैच्छिक और रेखांकित होती है तथा इसकी कोशिकाएं आपस में जुड़ी होती हैं, कुछ इस तरह की दिखती है। समझ में आ गया? तो ये तीन तरह की रेखित पेशियां आपको समझ में आ गई होंगी, ठीक है। अगला क्या है? जो कार्डियक या हृदय पेशी है, अभी जिसके बारे में हमने थोड़ा सा यहाँ पे देखा, ठीक है, इसी के बारे में एक और क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है ना। इसका विशेष कार्य क्या है ये पूछा गया है। तो आपको याद रखना कि हृदय पेशी या मांसपेशी हृदय में पाई जाती है और हृदय की धड़कन को नियंत्रित करती है। इसके मेन काम क्या है? इसका मेन काम तो ये होता है जो थर्ड पॉइंट पे लिखा हुआ है, ठीक है। पहले लेकिन इससे पहले थोड़ा और पढ़ लेते हैं, ठीक है। हृदय पेशी जो होती है ये अनैच्छिक पेशी होती है, इसे कार्डियक पेशी भी कहते हैं, ये तो आपको पता ही है। दूसरी बात, इसका स्ट्रक्चर क्या है? हृदय पेशी बेलनाकार हो सकती है, शाखित और एक केंद्रकीय होती है, ठीक है। मेन फंक्शन पूछा गया है तो मेन आंसर ये थर्ड वाला पॉइंट है, बाकी के दोनों पॉइंट लिखो ना लिखो, ये थर्ड वाला लिखना है आपको कि हृदय पेशी, क्योंकि यहाँ पे पूछा गया इसका विशेष कार्य, तो वो थर्ड वाला पॉइंट है। हृदय पेशी जीवन भर लयबद्ध होकर फैलती और सिकुड़ती है और यह कभी नहीं थकती, इसी के कारण हमारा दिल धड़कता रहता है जब तक भी हम जिंदा हैं, ठीक है। क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर सात, इसमें पूछा गया रेखित, आरेखित और कार्डियक पेशियों में शरीर में स्थिति और कार्य के स्थान पर अंतर स्पष्ट करो। ठीक है, मतलब वो कहाँ पाई जा रही है, क्या कार्य है, इस बेस पेश में अंतर बताना है। तो देखो जो रेखित पेशियां होती हैं ये ऐच्छिक पेशियां होती हैं, अपने हिसाब से मैं मसल्स को देखो अपनी उंगली को फैलाना है, क्या करना है, मैं मसल्स को दिमाग से कंट्रोल कर सकता हूँ। तो ये मेरे दिमाग, ठीक है ना, ये मेरे दिमाग से कंट्रोल हो रही है, ठीक है ना, जो पेशियां उनको हम क्या बोलते हैं, रेखित पेशियां, ठीक है। और शरीर को इच्छा के मुताबिक मुताबिक गति देती हैं, ठीक है ना, आपकी इच्छा है, ठीक है, तो आप, ठीक है ना, इन पे मूवमेंट कर सकते हो या इनकी वजह से आप मूवमेंट कर सकते हो, ठीक है। ये अस्थियों से जुड़ी होती हैं, क्योंकि यहाँ पे पूछा ना स्थान बताओ कार्य बताओ, तो ये गति देती हैं, कार्य हो गया, कहाँ पे होती हैं, मेनली अस्थियों से जुड़ी होती हैं, स्थान हो गया, और हाथ पैरों में पाई जाती हैं। सूक्ष्मदर्शी से देखने पर इनमें धारियाँ दिखाई देती हैं, इसीलिए इनको रेखित पेशी बोला जाता है। समझ में आ गया कहाँ पे होती हैं, कहाँ पाई जाती हैं, लिख दिया, कि क्या काम करती हैं लिख दिया, वही हमें बताना था, ठीक है। अच्छा, आरेखित पेशियों में क्या है, आरेखित पेशियां ये अनैच्छिक पेशियां होती हैं, मतलब हमारी इच्छा के ठीक कंट्रोल में नहीं होती, और इन्हें चिकनी पेशियां भी कहा जाता है, थोड़ी देर पहले भी हमने देखा था। ये आंख की पलकों, मूत्रवाहिनी और फेफड़ों के श्वसनों में पाई जाती हैं, ठीक है ना। तो कहाँ पाई जाती हैं, स्थान समझ में आ गया, ठीक है ना, कहाँ कहाँ पे स्थिति है इनकी, ठीक है। इनकी गति तंत्रिका तंत्र के नियंत्रण में नहीं होती है, मतलब हम दिमाग से सोच के इनको कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, ठीक है, मतलब कॉन्शियसली तो नहीं कर पाते हैं, सब कॉन्शियसली कंट्रोल होता है, ठीक। कार्डियक या हृदय पेशियां जो होती हैं ये अनैच्छिक पेशियां होती हैं, जैसे मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था, और हृदय में पाई जाती हैं, ठीक है। तो पता लग गया स्थान, क्योंकि स्थान पूछा था। कार्य क्या है, इनका काम है बिना थके हुए लगातार सिकुड़ना और फैलना, ताकि दिल धड़कता रहे। तो ये पेशियां हृदय की धड़कन बनाए रखती हैं और रक्त को शरीर में पंप करने में हृदय की मदद करती हैं। जाहिर सी बात है हृदय इन्हीं से मिलकर बना है, ठीक है, क्लियर हो गया। अगला क्या है, न्यूरॉन का एक चिन्हित चित्र बनाओ। न्यूरॉन का मतलब क्या होता है, वो कोशिका जो हमारे तंत्रिका तंत्र का निर्माण करती है, मतलब सिग्नल को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाती है, ठीक है। जैसे कि मुझे अगर मान लो, ठीक है ना, हाथ से लिखना है, तो मेरा दिमाग सिग्नल दे रहा है यहाँ पे कि भाई इसको इस, इस तरह से मूव करना है हाथ को, ठीक है। तो मेरे दिमाग से सिग्नल यहाँ तक जा रहा है, किस वजह से जा रहा है, तंत्रिका तंत्र में जो न्यूरॉन्स हैं वही न्यूरॉन्स मिल मिल के मिल मिल के पूरा जाल फैलाए हुए हैं मेरे शरीर में, तो वहीं से वो सारा सिग्नल एक जगह से दूसरी जगह जाता है। तो सिग्नल भेजने वाले यानी कि जो कोशिकाएं होती हैं उनको बोलते हैं न्यूरॉन। समझ में आया? तो न्यूरॉन का एक चित्र बनाना था, इस तरह से कुछ न्यूरॉन दिखता है। यहाँ पे आप अगर देख रहे पा रहे हो, साफ दिख रहा है तो, नहीं दिख रहा तो अपनी किताब में देख लेना। इसमें जो ये बाल जैसे स्ट्रक्चर निकले हुए हैं, रेशे निकले हुए हैं ना, इसको बोलते हैं डेंड्राइट, ठीक है। और जो बीच में आपको एक काला सा हिस्सा नजर आ रहा है ना, इसको बोलते हैं केंद्रक, ठीक है। ये जो अंदर हिस्सा नजर आ रहा है पीला पीला सा, ये ज़्यादातर, ठीक है, इसको बोलते हैं कोशिका काय, यानी कि कोशिका काय से ही ये पतले पतले बाल निकले हुए हैं जिसको हम डेंड्राइट बोल रहे हैं। कोशिका काय का ही ये अगला हिस्सा थोड़ा मोटा सा देखो, ये पीला सा अंदर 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 जा रहा है, फिर इधर निकल रहा है, इसको हम तंत्रिकाक्ष बोलते हैं।
आगे बात समझ में, किस तरह से ये काम करता है आप बड़ी क्लास में पढ़ोगे, फिलहाल आपको इतना याद रखना है कि ठीक है ना, ये सिग्नल भेज सकता है, इलेक्ट्रिकल केमिकल इलेक्ट्रिकल केमिकल, इस तरह सिग्नल चेंज होता रहता है और आगे बढ़ता रहता है, ठीक है ना। <clears throat> क्लियर हो गया, केमिकल सिग्नल को इलेक्ट्रिकल में, ठीक है, कन्वर्ट करके भेज सकता है। तो इसके बारे में लिखना नहीं है वैसे यहाँ पे ज़्यादा, बट मैंने लिख दिया है ताकि आपकी तैयारी अच्छे से रहे, लिखने को आ जाए तो भी आप लिख लो। क्या लिखोगे जब इसके बारे में पूछा जाएगा, चित्र तो आप बना लेना, चित्र तो बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार वो ऐसे तीर बना के यहाँ ए लिख देंगे कि भाई ये क्या चीज़ है, यहाँ बी लिख देंगे, बोलेंगे बी क्या चीज़ है, इसको सी बोल देंगे, पूछेंगे सी क्या चीज़ है। तो आपको पता होना चाहिए कहाँ पे केंद्रक है, किसको डेंड्राइट बोल रहे, किसको तंत्रिकाक्ष बोल रहे। क्लियर हो गई बात? तो देखो यार, यहाँ पर इसको उत्तर में क्या लिखेंगे, न्यूरॉन या तंत्रिका कोशिका भी बोला जाता है इसको, ठीक है ना। में जो लंबे धागे जैसी संरचना दिखती है, ठीक है ना, इसमें कैसी संरचना दिख रही है, लंबे धागे जैसी। न्यूरॉन तंत्रिका तंत्र की कोशिका होती है। मस्तिष्क, मेरुरज्जु तथा तंत्रिकाएं सभी तंत्रिका ऊतकों से को से बनी होती हैं, ठीक है। ये मैंने एक्स्ट्रा चीज़ें लिखी हैं, चित्र में ही, क्वेश्चन में सिर्फ चित्र बना दोगे तब भी काम चल जाएगा, क्योंकि सिर्फ चित्र बनाने को बोला गया, लेकिन आपको पता होना चाहिए इसलिए मैं लिख दिया, ठीक है। न्यूरॉन कोशिका में केंद्रक तथा कोशिका द्रव्य भी होते हैं, ठीक है। अब याद रखना, एक एक करके बात करते हैं। जैसे यहाँ पे क्या है, डेंड्राइट। डेंड्राइट क्या होते हैं, कोशिका काय, जो ये पीला वाला हिस्सा है अंदर, इसी को तो आगे ऐसे बढ़ा दिया, नहीं कोशिका काय से ही निकले हैं ये बाल जैसे स्ट्रक्चर है, डेंड्राइट बोला जा रहा है। तो कोशिका काय से निकले लंबे और पतले बाल जैसे प्रवर्धों को डेंड्राइट कहते हैं, ठीक है। और कोशिका काय से ही जो मोटा सा हिस्सा निकला है अंदर अंदर जा रहा है, उसे तंत्रिकाक्ष बोलते हैं। तो कोशिका काय से निकले लंबे और मोटे प्रवर्ध को एक्सॉन या तंत्रिकाक्ष बोलते हैं। याद रखना, तंत्रिकाक्ष को हम एक्सॉन भी बोलते हैं, ठीक है। न्यूरॉन का काम मस्तिष्क से सूचना का आदान प्रदान और विश्लेषण करना होता है। समझ में आ गया इनका क्या काम है, कैसे पाए जाते हैं, कैसा स्ट्रक्चर होता है, कैसा चित्र बनता है, चित्र में कौन कौन सी चीज़ क्या क्या है, ठीक। आगे चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, इसमें हमें अलग अलग हिस्से बताने हैं अलग अलग चीज़ों के, ठीक है। यहाँ पे क्या है, निम्नलिखित के नाम लिखो। पहला जो है इसमें पूछा गया है ऊतक जो मुंह के भीतरी स्तर का निर्माण करता है, ठीक है ना। जैसे आपके अंदर वाला जो, ठीक है ना, चमड़ा है मुंह के अंदर, ठीक है ना, जो उसकी बाहरी दीवार है, बाहरी चमड़ी है, वो किस चीज़ से बना होता है, उसमें ए में बताना है। तो आपको याद रखना है कि मुंह के भीतरी स्तर का निर्माण करने वाला जो ऊतक है उसे हम बोलते हैं शल्की एपिथेलियम ऊतक। क्लियर हो गई बात। बी पार्ट में पूछा गया है, बी पार्ट में कि भाई ऊतक बताओ जो मनुष्य में पेशियों को अस्थि से जोड़ता है। तो आपको याद रखना है कि मनुष्य में पेशियों को यानी मांसपेशियों को अस्थि से जोड़ने वाले ऊतक को हम बोलते हैं कंडरा, ठीक है, टेंडन्स बोला जाता है इनको इंग्लिश में। तीसरे में पूछा है ऊतक जो पौधों में भोजन का संवहन करता है। मैंने आपको बताया था फासे फ़ूड फासे फ्लोएम, याद करने का तरीका, ठीक है। तो फासे फ़ूड यानी भोजन, फासे फ्लोएम यानी इसका आंसर आएगा फ्लोएम, ठीक है। तो पौधों में भोजन का संवहन करने वाला ऊतक फ्लोएम ऊतक होता है। ऐसी अगर जल के बारे में पूछ ले, जा से जल, जा से जाइलम, यानी जाइलम जो है वो जल का संवहन करता है, याद रखना, ठीक है। अगला क्या है, ऊतक जो हमारे शरीर में वसा का संचय करता है, तो याद रखना शरीर में वसा का संचय करने वाला ऊतक होता है वसामय ऊतक, जिसे एडिपोज टिश्यू भी बोला जाता है इंग्लिश में, ठीक। अगला क्या है, तरल अधात्री सहित संयोजी ऊतक। तरल ऊतक नाम से पता लग रहा है हमारा ब्लड क्या होता है, लिक्विड फॉर्म में तरल होता है। तो तरल अधात्री सहित संयोजी ऊतक क्या होता है, रक्त होता है, ठीक है। मस्तिष्क में स्थित ऊतक, अभी मैंने आपको बताया था कि जो मस्तिष्क सिग्नल वगैरह भेजता है वो न्यूरॉन से भेजता है, न्यूरॉन से मिल मिल के मस्तिष्क हमारा बना होता है। समझ में आ गया, क्लियर हो गया इतना, ठीक। तो ये सारी चीजें भी आप अच्छे से तैयार कर लेना भाई साहब। अगला क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में ऊतकों के प्रकार प्रकार को पहचानो। त्वचा, पौधों का वल्क, अस्थि, वृक्कीय नलिका, अस्तर, संवहन बंडल, इन सब के बारे में। तो याद रखना कि जो त्वचा होती है ये शल्कीय एपिथेलियम ऊतक से बनती है। पौधों का वल्क जो होता है विविचोतक ऊतक से बनता है। अस्थि जो होती है अस्थि संयोजी ऊतक से बनी हुई है। वृक्कीय नलिका जो का स्तर जो होता है वो घनाकार एपिथेलियम ऊतक से बना हुआ है। संवहन बंडल जो होता है ये बंडल जो होता है ये जटिल ऊतक से मिलके बना हुआ है। क्लियर होगी बात। अगला क्वेश्चन, पैरेन्काइमा ऊतक किस क्षेत्र में स्थित होते हैं? ठीक है, आपने पढ़ा था पैरेन्काइमा, कोलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा, बहुत अच्छे से मैंने आपको पढ़ाया था। तो याद रखना है आपको कि जो पैरेन्काइमा ऊतक होते हैं ये पौधों के कोमल और नर्म भागों में पाया जाता है। ठीक है, याद रखना यह पौधों के कई हिस्सों में होता है। यह जैसे जड़ों में, तनों में, पत्तियों में, फलों में, बीजों में भी पाया जाता है। ठीक है, तो ये याद रखना। अगला क्या है, पौधे में एपिडर्मिस की क्या भूमिका है? याद रखना एपिडर्मिस क्या होता है, एपिडर्मिस पौधों में भी पाया जाता है, जंतुओं में भी पाया जाता है। जो सबसे बाहरी त्वचा होती है, बाहरी आवरण जो होता है वो मेनली एपिडर्मिस कहलाता है। ठीक है, लेकिन यहाँ पे हमें जानवरों के बारे में नहीं बताना, यहाँ पे सिर्फ पौधों में जो एपिडर्मिस होता है उसको बताना। याद रखना जानवरों में एपिडर्मिस और पौधों में एपिडर्मिस में अंतर होता है। समानता यही है कि दोनों में बाहरी जो आवरण होता है वो एपिडर्मिस कहलाता है, लेकिन दोनों में अंतर होता है। यहाँ पे हमसे पौधों में पूछा गया, ठीक। तो याद रखना एपिडर्मिस त्वचा की सबसे बाहरी परत होती है। एपिडर्मिस एक सुरक्षात्मक ऊतक है, क्योंकि बाहर से कवर करता है तो मतलब सुरक्षा प्रदान करता है, जो पौधे को पूरी तरह से ढकता है। क्योंकि अभी हमें पौधों के एपिडर्मिस की बात की जा रही है तो हम उसी की बात करेंगे। ठीक, तो इसके क्या क्या मेन काम होते हैं, जैसे इसका काम क्या है, पौधों को बाहरी वातावरण से बचाना, या फिर पौधों की कोशिकाओं में गैस विनिमय को नियंत्रित करना भी इसका काम होता है। ठीक है, तापमान को नियंत्रित करना भी इसका काम होता है, कुछ हद तक करता है ये। ठीक है, पौधे के आंतरिक ऊतकों की सुरक्षा करता है ये। ठीक है, पौधे के शरीर का बाहरी आवरण को बनाता है ये। ठीक है, और जड़ों में पानी और खनिज पोषक तत्वों को अवशोषित करता है, कुछ हद तक उसमें भी ये मदद करता है। पर इसका मेन जो काम है वो बाहरी आवरण बनाना है।
क्लियर हो गई बात? तो ये लिख लोगे, ठीक है, अच्छे से समझ के, ठीक है। आगे चलते हैं। अगला है छाल यानी कॉर्क किस प्रकार सुरक्षा ऊतक के रूप में कार्य करता है। आपने देखा हो ना, पौधों की छाल मोटी हो जाती है, सूखी सूखी सी पौधे के, अगर आपने कोई पेड़ मतलब जैसे जैसे पौधा बड़ा होता है, पेड़ बनता है, तो उसकी छाल मोटी होती जाती है, सूखती जाती है, ठीक है ना, उसकी कोशिकाएं ज़्यादातर मरी हुई होती है, ठीक है। तो जो कॉर्क है या छाल है वो पौधे को किस तरह से सुरक्षा प्रदान कर रहा है, तो जाहिर सी बात है छाल या कॉर्क पौधे के भीतरी कोशिकाओं की रक्षा करने के लिए एक सुरक्षात्मक ऊतक है। मतलब किनारे किनारे छाल है, छाल के अंदर जो भी पौधे का हिस्सा है वो उस छाल जो है उसकी रक्षा कर रही है एक तरह से, है ना, उसका सुरक्षा कवच है वो। ठीक, छाल जो होता है ये मेनली मृत कोशिकाओं से मिलकर बनी होती है। इन कोशिकाओं की भित्तियों में सुबेरिन नामक मोमी पदार्थ पाया जाता है। सुबेरिन नाम का, ठीक है ना, एक पदार्थ पाया जाता है, केमिकल पाया जाता है। सुबेरिन की वजह से ही जो छाल पर पानी और गैस नहीं आ पाती ज़्यादातर, ठीक है ना। अगला क्या है, छाल की कोशिकाएं सघन रूप से व्यवस्थित होती हैं और इनमें अंतरकोशिकीय अंतराल बहुत कम होता है, ना के बराबर होता है या नहीं होता है, ठीक है। छाल की इन विशेषताओं की वजह से यह पौधों को यांत्रिक चोट, सूखने और रोगजनक संक्रमण से बचाती है। सूखने से बचाती है क्योंकि पानी को भाप बन के उड़ने नहीं देती अंदर वाला पानी जो भी पौधे के पास है, ठीक है ना, क्योंकि <clears throat> जो सुबेरिन नाम का पदार्थ है वो पानी को ही बाहर जाने से रोकता है, ठीक है। दूसरी बात है कि अगर पौधे को कोई चोट वगैरह लगती है क्योंकि उसकी छाल काफ़ी मजबूत होती है बाहर वाली, ठीक है, तो उस चोट को ही बर्दाश्त करता है वो, तो मतलब एक तरह से पौधे की सुरक्षा ही करती है ये, ठीक है। तो इसीलिए ये एक सुरक्षा ऊतक के रूप में कार्य करती है। तो देखो जो पंद्रह क्वेश्चन में बोला गया निम्न दी गई तालिका को पूरा करो। यहाँ पर देखो क्या है कि स्थायी ऊतक जो है, ठीक है ना, शुरू में क्या बोला गया है, स्थायी ऊतक, ठीक है ना, इसके देखो दो टाइप बताए गए हैं, सरल और जटिल। तो आप याद रखना अभी सरल ऊतकों को तीन में बांटा गया है, तो नाम से पता लग रहा है क्या आएगा, पैरेन्काइमा, कोलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा, यानी कि इसका एक टाइप यहाँ क्या हो जाएगा, पैरेन्काइमा, कोलेनकाइमा, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, स्क्लेरेन्काइमा, ठीक है। इस तरह से जो जटिल ऊतक होता है वो होता है जाइलम और फ्लोएम, यानी यहाँ पे क्या लिखोगे, फ्लोएम, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई होंगी, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। इसके अलावा अगर आप साइंस का फुल कोर्स लेना चाहते हैं, ठीक है, पूरी NCERT जिसमें कवर हो, ठीक है, तो आप ए के स्टडी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। विज्ञान कक्षा नौ का Hindi Medium का यहाँ पे आपको प्रगति बैच मिल जाएगा। ये कंप्लीट कोर्स जो है इसमें आपको NCERT बेस्ड सभी लेक्चर्स, सभी टॉपिक्स मिल जाएंगे, बेसिक से लेके एडवांस तक की सारी चीज़ें यहाँ पे आपको मिल रही होंगी, ठीक है ना। तो प्ले स्टोर से ए के स्टडी ऐप डाउनलोड करो, ठीक है, और इस बैच को आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो thank you, जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में।